कियारा ने बताया सबको अपनी प्रेगनेंसी का सच और Angad ने मांगी Sahiba से माफ़ी।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल teri meri dooriyan में आप देख रहे हैं कि सबने Sahiba पर गलत इल्ज़ाम लगाए, सबने उसके कैरेक्टर पर सवाल उठाए। आज Sahiba जब कियारा को लेकर होटल गई थी, यहाँ पर उसने जतिन का सच कियारा के सामने ला दिया। उसकी पत्नी के सामने भी सब सच बता दिया कि जतिन दो लोगों को धोखा दे रहा है, आपको भी और इधर कियारा को भी। यहाँ कियारा रोते हुए घर वापस आती है, Sahiba भी आती है और Sahiba से यहाँ तरह तरह के सब सवाल करते हैं। जसलीन तो जसलीन, मनदीप Angad की माँ यानी Sahiba की सासू माँ Sahiba के कैरेक्टर पर सवाल उठाती हैं दादाजी, बीजी और घर के सामने। यहाँ पर Sahiba तब भी कुछ बोलती नहीं, हर कोई उससे यही पूछना चाहता है कि आखिर तुम जिस बच्चे की माँ बन रही हो उसका पिता कौन है। और यहाँ पर Angad भी के चेहरे पर भी यही सवाल रहता है। आप देखेंगे यहाँ Sahiba कुछ नहीं कहती और यहाँ पर पहुँचती है कियारा। कियारा सबको सारा सच बता देती है, ये तक बता देती है कि अगर Sahiba नहीं होती तो बरार मेंशन की फैमिली की कितनी बदनामी होती। उन्होंने प्रेगनेंसी रिपोर्ट पर अपना नाम लिखवाने को कहा था क्योंकि वो मैरिड हैं। आज यहाँ Sahiba के इस किए से दादाजी इतने खुश हो जाते हैं और सबके सामने कहते हैं कि Sahiba ने जो किया वो आज तक बरार मेंशन में किसी बहू ने नहीं किया। सब लोग की नज़रें Sahiba के सामने झुक जाती हैं, सबको अपनी सोच पर बुरा लगता है। और आप देखेंगे ऐसे में कियारा बेहोश होती है, उसे हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। यहाँ पर जसलीन गई है, जसलीन कियारा के साथ अंदर जाती है और Angad यहाँ Sahiba के कदमों में बैठकर उससे माफ़ी मांगता है। उससे कहता है कि उसे उसके बारे में ऐसे गलत नहीं सोचना चाहिए था, उसके कैरेक्टर पर सवाल या शक नहीं करना चाहिए था। लेकिन Sahiba यहाँ Angad से कहती है अगर ये काम मैंने किया होता तो क्या तुम मुझे माफ़ कर देते। अब देखना यह है कि Sahiba Angad को माफ़ करती है या अभी कुछ दिनों तक इस बात का मलाल चलता रहेगा।